नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम bolega bihar. सबसे पहले आपको हिंदी दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज वीडियो में हिंदी भाषा से जुड़े कुछ ऐसे तथ्य आपको बताएंगे जो निश्चित रूप से अंग्रेजी भाषा को ग्लोबल समझने वाले आपके नजरिए को परिवर्तित कर देगा। दूसरी खबर बिहार की राजनीति से जुड़ी है। क्या मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सच में विधानसभा चुनाव के दौरान ठगे गए थे? क्या भारतीय जनता पार्टी और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार में सब कुछ ठीक नहीं है? और तीसरा सबसे बड़ा सवाल कि क्या नीतीश कुमार भाजपा को राज्य की सत्ता से बाहर करने के लिए महागठबंधन के साथ जा सकते हैं? मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि विधानसभा चुनाव के दौरान सीटों के बंटवारे में बहुत ज्यादा लेट हुआ, जिसके कारण उन्हें समझ ही नहीं आया कि कौन उनका साथ दे रहा है और कौन दुश्मनी निकाल रहा है। आमतौर पर सीटों के बंटवारे संबंधित सारे मुद्दों को पार्टियां चुनाव के कुछ महीना पहले ही तय कर लेती हैं, लेकिन इस बार कोरोना के कारण यह संभव नहीं हो पाया। जब तक लोजपा को रहना है या एनडीए से जाना है इसका फैसला हुआ, तब तक बहुत लेट हो चुका था। उसके बाद जल्दी जल्दी प्रत्याशियों की घोषणा हो गई, लेकिन इसी बीच यह खबर आम हो गई कि लोजपा को भारतीय जनता पार्टी केवल इसलिए अलग से चुनाव लड़ा रही है जिससे जदयू का वोट कट सके। दो तीन सीटों को छोड़कर लोजपा पूरे राज्य में कहीं भी भारतीय जनता पार्टी की सीट पर चुनाव नहीं लड़ रही थी, बल्कि जनता दल यूनाइटेड के हर एक सीट पर उसका प्रत्याशी खड़ा था। चुनाव के दौरान नीतीश कुमार को इस बात का आभास तो हो गया कहीं उनके साथ कोई गेम खेला जा रहा है, लेकिन तब तक ऊंट पहाड़ के नीचे पहुंच चुका था। मतलब कि नीतीश कुमार उस समय इतने मजबूर थे कि उनके पास सब कुछ समझते हुए भी चुपचाप चुनाव लड़ने के सिवा दूसरा कोई रास्ता नहीं था। नीतीश कुमार ने कहा कि उन्हें इस बात का अंदेशा चुनाव प्रचार के दौरान ही लग गया था कि उनकी पार्टी अच्छा प्रदर्शन नहीं करने वाली है। उन्होंने कहा कि अपने ही साथियों ने उनका दुष्प्रचार किया। उन्होंने बैठक में सारी चीजें एक एक कर गिनाई और कहा कि हमने इतना कुछ किया लेकिन उसका इंपैक्ट नीचे तक नहीं गया। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार चुनाव प्रचार के दौरान सोचते रहे कि आखिर कोरोना के समय क्या हुआ। आपको याद दिला दूं कि विधानसभा चुनाव के दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा था कि यह मेरा आखिरी चुनाव है। माना जा रहा है कि जब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को यह आभास हो गया था कि इस चुनाव में जदयू बहुत बुरी स्थिति में पहुंचने वाली है, तब उन्होंने यह दाव खेला था। एक चीज पर आप गौर करेंगे तो राज्य में जितनी भी हत्याएं हो रही हैं, अपराध बढ़ रहा है, उन सब का आरोप जदयू के सर पर लादा जा रहा है। मतलब साफ है कि भले ही भारतीय जनता पार्टी सरकार का हिस्सा है, लेकिन अगर राज्य में कुछ भी गलत होगा तो उसका दोष मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सर पर ही जाएगा। यही चीज विधानसभा चुनाव के दौरान कोरोना को लेकर भी हुआ था। अगर कोरोना काल में कुछ गलत हुआ था तो भारतीय जनता पार्टी भी उसकी उतनी ही जिम्मेदार थी, लेकिन इसका प्रभाव केवल और केवल जदयू पर पड़ा, बल्कि इसके उलट भारतीय जनता पार्टी राज्य में और अधिक मजबूत हो गई।
सोशल मीडिया के जरिए नीतीश कुमार के चेहरे को लेकर जितना कुप्रचार हुआ, उसका अंदाजा भी मुख्यमंत्री को भली भांति है। उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया के बुरे पहलू को हमारे खिलाफ इस्तेमाल किया गया। मौजूदा समय में तो हम यह नहीं कह सकते कि सरकार गिर ही जाएगी, लेकिन मुख्यमंत्री ने कहा है कि बिहार में किसी भी कीमत पर एनआरसी को लागू नहीं होने देंगे। एनआरसी भारतीय जनता पार्टी के सबसे प्राथमिक कार्यों में शामिल है। ऐसे में लव जिहाद, एनआरसी, इन सारे मुद्दों को लेकर भारतीय जनता पार्टी और जदयू के बीच विवाद और गहरा सकता है, लेकिन यह राजनीति है और यहां निराशा में भी एक आशा होती है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि सभी लोग जमीनी स्तर पर काम में जुट जाएं, हम पांच साल सरकार चलाने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं हमारी मातृभाषा, दुनिया की सबसे अच्छी भाषा हिंदी के बारे में। विश्व हिंदी दिवस क्यों मनाया जाता है? सबसे पहला सवाल तो हमारे मन में यही आता है। तो इसका बड़ा साधारण सा जवाब है कि हिंदी भाषा को अंतर्राष्ट्रीय भाषा के रूप में स्थापित करने के लिए तथा और अधिक लोकप्रिय बनाने के लिए हम हिंदी दिवस मनाते हैं। विश्व हिंदी दिवस को 10 जनवरी के दिन ही क्यों मनाया जाता है, इसके पीछे का भी अपना इतिहास है। पूरी दुनिया में हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए सबसे पहला विश्व हिंदी सम्मेलन महाराष्ट्र के नागपुर में 10 जनवरी 1975 को आयोजित की गई थी। इसी कारण पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने 2006 में हर साल 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाने की घोषणा की थी। हिंदी दिवस और विश्व हिंदी दिवस को लेकर काफी लोग भ्रम की स्थिति में पड़ जाते हैं। तो हम आपको बता दें कि 14 सितंबर के दिन हिंदी दिवस मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन भारतीय संविधान ने उन्नीस सौ उनचास में हिंदी को राजभाषा का दर्जा दिया था। चलिए अब आपको हिंदी के बारे में कुछ ऐसे तथ्य बता देते हैं जो अंग्रेजी को ज्यादा बड़ा समझने वाले आपके नजरिए को बदल कर रख देगा। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के अनुसार 2050 तक हिंदी विश्व की सबसे शक्तिशाली और पसंदीदा भाषा बन जाएगी। अब इंटरनेट को लेकर आपका भ्रम तोड़ देते हैं। आमतौर पर हमें लगता है कि इंटरनेट के लिए अंग्रेजी ज्यादा अच्छा है, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि भारत के हिंदी यूजर्स ने अंग्रेजी यूजर्स को इंटरनेट की दुनिया में पीछे छोड़ दिया है। भारत के लगभग तिरानवे फीसदी युवा यूट्यूब पर हिंदी में कंटेंट देखते हैं। दुनिया के तीन सबसे लोकप्रिय भाषाओं में हिंदी शामिल है। यूरोप के देशों में हिंदी को अब लोग बड़े चाव से पढ़ते हैं और हिंदी साहित्य को भी लोग एक सम्मान की दृष्टि से देखते हैं। भारत के करीब सतहत्तर फीसदी लोग हिंदी भाषा में बात करते हैं। भारत के जिन दक्षिण राज्यों में कभी हिंदी का बिल्कुल बोलबाला नहीं था, वहां के युवाओं द्वारा आज के समय में हिंदी भाषा को कैरियर के रूप से बहुत ही महत्वपूर्ण भाषा माना जाता है। हर साल दक्षिण के राज्यों में हिंदी पढ़ने वाले युवाओं की संख्या अभूतपूर्व तेजी से बढ़ रही है। यूरोप के देशों में हिंदी कितनी लोकप्रिय हो रही है, इसका अंदाजा आप इसी से लगा सकते हैं कि पूरी दुनिया के एक सौ छिहत्तर विश्वविद्यालयों में हिंदी भाषा की पढ़ाई होती है, जिसमें से 45 अकेले अमेरिका के विश्वविद्यालय हैं।
अब तक ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में हिंदी के 900 शब्द शामिल किए जा चुके हैं। सबसे महत्वपूर्ण है कि हम फोन पर जब हेलो बोलते हैं तो हमें लगता है कि हेलो शब्द दुनिया का सबसे प्रचलित शब्द होगा, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि दुनिया में हेलो से ज्यादा नमस्ते शब्द प्रचलित है। दुनिया के आप किसी भी कोने में हाथ जोड़कर नमस्ते बोलेंगे तो लोगों को समझ में आ जाता है कि यह इंसान अभिवादन कर रहा है। आज के समय में हिंदी सबसे तेजी से बढ़ने वाली भाषाओं में से एक है। भारत के अलावा Pakistan, Nepal, Bangladesh, UAE, Uganda, America, Britain, Germany, South Africa, Mauritius, New Zealand, Guyana, Suriname, Trinidad के अलावा अन्य कई देशों में भी हिंदी बोली जाती है। हिंदी को तो फिजी के आधिकारिक भाषा होने का गौरव भी प्राप्त है। कहने का मतलब है कि हमारी हिंदी इतनी सक्षम है कि पूरी दुनिया को अपनी तरफ आकर्षित कर सकती है, बशर्ते हम अपनी हिंदी का पूरा सम्मान करें। अगर हम अपनी हिंदी का सम्मान करते हैं तो निश्चित रूप से वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के अनुमान के मुताबिक 2050 तक हम दुनिया की सबसे पसंदीदा और ताकतवर भाषा बोलने वाले बन जाएंगे। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। फिर मिलेंगे आपसे किसी नए मुद्दे को लेकर। वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर कीजिए, Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए, Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हैं पप्पू सिंह और मैं मोहित कुमार सिंह। धन्यवाद।